स्वागत है गाइस आपका आज के इस बेहतरीन से वीडियो में। आज के इस वीडियो का मोटिव हमारा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। कईयों को ये होता है कि उसको अपनी कार में हेवी बेस चाहिए होता है, लेकिन कोई एम्पलीफायर का झमेला वो नहीं चाहते। उसको कोई ऐसा सिस्टम या ऐसा enclosure चाहिए जिसमें एम्पलीफायर आ जाए, जिसमें subwoofer आ जाए और हेवी बेस भी आ जाए। ऐसा मार्केट में दो ही ऑप्शन अवेलेबल होता है। पहला ऑप्शन होता है गाइस हमारा इनबिल्ट एम्पलीफायर वाला bassTUBE, और जो दूसरा ऑप्शन होता है वो है अंडर सीट amplifier. इन दोनों में ही subwoofer आ जाता है, कैबिनेट आ जाता है और एम्पलीफायर भी इनबिल्ट होता है। लेकिन गाइस दिक्कत क्या आती है, कईयों को और ज़्यादा हेवी बेस चाहिए होता है। कईयों जो हमारी bassTUBE होती है इनबिल्ट amplifier वाली, वो अक्सर इसमें मात खा जाती है, क्योंकि जैसा आपका टेस्ट है वो कई बार ऐसा बेस आपको दे नहीं पाती है, उसकी एक ही डिज़ाइन अवेलेबल होती है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि अगर आप इस प्रकार का कोई सोच रहे हो तो आप किस प्रकार से बड़े ही आराम से बना सकते हो। तो देखिए गाइस, उसके लिए आपको सिर्फ तीन चीज़ की ज़रूरत है। एक हो गया आपका कैबिनेट, दूसरा हो गया आपका subwoofer और तीसरा हो गया आपका एम्पलीफायर। अब बात ये आती है कि subwoofer नया मिल जाता है, लेकिन इस प्रकार का कैबिनेट आपको नया बहुत ही कम चांस है कि आप नया इसे परचेस कर सकते हो डायरेक्ट। इसके लिए आपको इसे घर पे बनाना होगा या आपके कोई मिस्त्री से बनवाना पड़ेगा, तभी आप इस प्रकार का कोई enclosure डिजाइन कर पाओगे। फिलहाल हम ये मान के चलते हैं कि आपने मेरा वीडियो देख के ऐसा कोई enclosure बना लिया है।
You very chalak bro.
तो अब बात आती है कि subwoofer कहाँ से लें, कितनी रेंज का subwoofer अच्छा होता है, और जो मेन बात आती है कि bassTUBE सर्किट हम कहाँ से परचेस करें, क्योंकि मार्केट में अक्सर फोर चैनल amplifier और टू चैनल amplifier अवेलेबल होते हैं, लेकिन हमें इतने हैवी amplifier की ज़रूरत नहीं होती है, हमें सिर्फ एक subwoofer ही ड्राइव करना होता है। तो उसके लिए एक ही ऑप्शन बाकी रह जाता है गाइस, वो हो, वो होता है bassTUBE सर्किट या basstube amplifier, जो कि इनबिल्ट लग जाता है। मार्केट में कई तरह के basstube amplifier अवेलेबल है, बहुत ही कम रेंज से शुरू हो जाते हैं, अप्रोक्स 600 या 700 रुपये से ये मार्केट में मिलने शुरू हो जाते हैं। लेकिन जो अच्छी क्वालिटी का होता है गाइस, आज के वीडियो में, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, उस अच्छी क्वालिटी का amplifier अगर आप लेते हो तो 1300 से लेके 1500 तक मिलता है। लेकिन हमें इतनी पूरी नॉलेज नहीं होती है कि एक amplifier में हमें क्या-क्या देखना रहता है और किस हिसाब से इसके पैसे होते हैं, क्यों इतने ज़्यादा पैसे हमें देने होते हैं।
कईयों को ये पता नहीं होता है कि एक अच्छे एम्पलीफायर में हमें क्या क्या देखना है और किस हिसाब से इसके पैसे देने हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम सारे टॉपिक को कवर करके इस खाली पड़े कैबिनेट को एक बहुत ही शानदार इनबिल्ट एम्पलीफायर वाला enclosure डिज़ाइन करेंगे। तो चलिए उसके पहले तो सबसे पहले मैं आपको enclosure दिखा देता हूँ। इसका वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो, तो मेरे चैनल पे अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे रहा हूँ। तो इस प्रकार से आपको अपने हिसाब से enclosure डिज़ाइन कर लेना है। अब तो देखिएगा आपको इस प्रकार से एक कटआउट करना होगा आपके एम्पलीफायर के हिसाब से। इसका नाप डिफरेंट होता है, लेकिन आज जो हम एम्पलीफायर यूज़ करेंगे या तो आप मेरे थ्रू कोई एम्पलीफायर लेते हो तो उसके लिए मैं आपको कटआउट बता देता हूँ। Seven point five into five point five का आपको कटआउट करना है। आपको इस प्रकार से ये 15 और इस प्रकार से 7 पॉइंट इस प्रकार से सिक्स इंच सिक्स सेंटीमीटर का कटआउट करना है। तो ये तो बात हो गई गाइस हमारे enclosure की। अब हम हमारे एम्पलीफायर को देख लेते हैं कि कौन सा एम्पलीफायर हम लगाने वाले हैं इसके लिए। कई लोग पूछते हैं कि इसमें कोई ब्रांड नहीं है तो ये कौन से ब्रांड का आता है, फ्रेडो का अच्छा है, ये अच्छा है। तो सभी जो हाई क्वालिटी के आते हैं वो इस प्रकार से फॉर्मली आते हैं। फ्रेडो वाले या कोई एक्स वाई जेड कोई भी कंपनी वाले क्या करते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो अपनी ब्रांड का नाम इधर ब्रांडिंग करवाते हैं। तो आप बोलोगे फ्रेडो का हो गया, इसका हो गया, लेकिन सभी एक जैसे ही आते हैं। अब अच्छी क्वालिटी के लिए आपको क्या ध्यान देना है, अब एक अच्छे एम्पलीफायर में आपको क्या ध्यान देना है वो देख लीजिए। पहले तो आपको ये ट्रांजिस्टर देखना है कि अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। इधर इसमें बी एट वन सेवन और वन ज़ीरो फोर सेवन की पेयर बनी हुई है पी एन पी और एन पी एन की। बाद में हीट सिंक की क्वालिटी आपको देखनी है। ये देखने के बाद आपको देखना है कि साइड में ट्रांजिस्टर लगे हुए होने चाहिए हमारे वोल्टेज को बूस्ट करने के लिए। बाद में जो मेन चीज़ है जो आप बड़े ही आरा, आ, बड़े ही आराम और आसानी से नोटिस कर सकते हो वो है इसकी कोयल। और ये देखिएगा जो लोकल या सस्ते एम्पलीफायर हो गए उस उस कोयल में इतने सारे वायर ही नहीं होंगे, बहुत ही कम तार इसमें से निकले हुए होंगे। तो वो पर वो एम्पलीफायर आपको अवॉइड करना है, उसको परचेस नहीं करना है। बाद में देखिए अगर कोयल इतनी अच्छी क्वालिटी के हो तो उसके बाद वो आईसी होनी चाहिए, ये देख लीजिए। और इधर भी इतने सारे फंक्शन होने ही चाहिए अगर आप पंद्रह सौ रुपये दे रहे हो एक एम्पलीफायर के लिए। तो इस प्रकार से हम आज के वीडियो में इसका यूज़ करेंगे। इसके बारे में भी काफ़ी डिटेल्ड वीडियो मैंने बना रखे हैं, तो आपको आई बटन में इसकी लिंक आ रही होगी, तो आप वहां जाके इस वीडियो को भी देख सकते हो ताकि आपको इसके सारे कनेक्शन वगैरह समझ में आ जाए। इसमें क्रॉसओवर भी दिया जाता है कि ताकि आप फुल ऑडियो लेना चाहे तो फुल ऑडियो ले सकते हो या तो सिर्फ बेस भी ले सकते हो।
तो यही कुछ बात हो गई। अब इसके तो गाइज़ अब इसके आरएमएस पावर की बात कर लेते हैं। तो ये 150 वोट तक का आरएमएस पावर जनरेट कर देता है। तो इस प्रकार से इतना हेवी हमारा एम्पलीफायर है तो इसको हम यूज़ करेंगे। तो हमारा जो इतना हेवी एम्पलीफायर है तो वो आराम से 12 इंच के subwoofer को ड्राइव कर देगा। अगर जो लोकल एम्पलीफायर होता है उस पर आप 10 इंच मैक्सिमम चला सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम जो subwoofer यूज़ करने वाले हैं तो ड्यूल 135 मैग्नेट में haxxorrr का 12 इंच subwoofer. तो चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करके इसको निकाल ही लेते हैं। तो ये देखिए गाइस, ये हमारा subwoofer है। मैं एक बार आपको और अच्छे से दिखाता हूँ, ये देख लीजिए। और इसका मैग्नेट देखिए आप, और इसमें आपको इस प्रकार के पुश गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और ये subwoofer बहुत ही हेवी क्वालिटी और एकदम बढ़िया काम। कई लोग क्या करते हैं गाइस, इसको पूरा ही एक बॉक्स में बंद कर देते हैं, उसको लगता है कि अगर इसमें साउंड गई तो साउंड क्वालिटी में डिफरेंस आएगा। लेकिन अक्सर क्या होता है गाइस, जब आप इसको पूरी तरीके से कवर अप कर लेते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा हीट होता है, उसकी वजह से आपका ये जल्दी ख़राब हो जाएगा। और इसकी डिज़ाइन इस प्रकार से की जाती है कि अगर आप इसको डायरेक्ट ही लगा दोगे फिर भी इसमें कोई भी हलचल नहीं होगी और कोई भी खटपट की आवाज़ आपको नहीं आएगी। तो आपको सिंपल ऐसे ही लगाना है। चलिए इन दोनों को मैं जल्दी से पैक करता हूँ और बाद में हम इसकी साउंड टेस्टिंग देखते हैं और देखते हैं क्या आपको इस प्रकार का कोई सेटअप बिल्ड करना चाहिए कि नहीं। तो फाइनली गाइस हमारा पूरा बिल्ड कंप्लीट हो चुका है। एक बार आप इसका लुक देखिए, बहुत ही शानदार सा लुक आ रहा है। तो चलिए गाइस मैं आपको इसका जो एम्पलीफायर हमने लगाया है वो भी दिखा देता हूँ। तो ये देखिए गाइस, इस प्रकार से हमारा पूरा ही एम्पलीफायर माउंट हो गया है इधर। तो जब मैंने इसको फिक्स किया उस वक्त पे मैंने उस वक्त पे मैंने देखिए इस प्रकार की फोम टेप का यूज़ किया है ताकि कहीं से भी हमारी एयर लीक ना हो, कहीं से भी हमारी एयर लीक ना हो, वरना इसकी साउंड क्वालिटी बिगड़ सकती है बाद में। तो इस प्रकार से हमारा पूरा बिल्ड रेडी हो चुका है। तो चलिए जल्दी से मैं इसके कनेक्शन करता हूँ और आपको इसकी साउंड टेस्टिंग का डेमो देता हूँ। तो ये देखिए गाइस, फिलहाल हमारा पूरा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। इस प्रकार से सारा कुछ सेटअप कर दिया है मैंने। तो चलिए जल्दी से हम साउंड के सैंपल सुनते हैं। उसके लिए आपको अपने हेडफोन या ईयरफोन लगाने होंगे, तभी आप तभी आप इसकी साउंड क्वालिटी को जज कर पाएंगे कि किस प्रकार की इसकी साउंड क्वालिटी है, वरना आपको नॉर्मल सा ही लगेगा। तो चलिए फिर से।
तो आपने देखी गई इसकी साउंड क्वालिटी, यकीन मानिए बहुत ही शानदार से साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। और इसका जो पंच और इसकी जो लो फ्रिक्वेंसी है वो भी लाजवाब है। जितना इसमें हमारा subwoofer का रोल है उतना ही हमारे इस enclosure का भी इसमें रोल है, तभी ये इतनी अच्छी तरीके से बेस दे पा रहा है। और इतना यूज़ करने पे भी हमारा एम्पलीफायर बिल्कुल भी हीट नहीं हुआ है। अब मुझे कैसे पता चला, तो इसमें से मेरा पूरा हाथ चला जाए उतना एयरपोर्ट मैंने रखा है, तो मैंने जस्ट जानने के लिए चेक किया कि ये हीट हो रहा है नहीं हो रहा है, लेकिन बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। इस प्रकार से आप बिना इनबिल्ट bass tube परचेस किए इस प्रकार का एक इनबिल्ट एम्पलीफायर वाला enclosure डिज़ाइन कर सकते हो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और देखने के लिए।